सुप्रभात छात्रों, कैसे हैं आप सभी? ठीक हैं। देखिए, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास टेंथ हिंदी क्षितिज का अध्याय तीन, जो राम लक्ष्मण परशुराम संवाद हम लोगों ने समाप्त किया था। ठीक है, राम लक्ष्मण परशुराम संवाद, उसका प्रश्न उत्तर आज हम लोग देखेंगे। तो आइए प्रश्न उत्तर हम लोग देखते हैं। देखिए, पहला प्रश्न है कि परशुराम के क्रोध करने पर लक्ष्मण ने धनुष को टूट जाने के लिए कौन कौन से तर्क दिए? ठीक है, उत्तर देखिए, परशुराम के क्रोध करने पर लक्ष्मण ने धनुष के टूट जाने पर निम्नलिखित तर्क दिए। क्या क्या तर्क दिए? देखिए, श्री राम ने इसे नया और मजबूत समझकर सिर्फ छुआ था, परंतु धनुष बहुत पुराना और कमज़ोर था, कमज़ोर होने के कारण हाथ लगाते ही टूट गया। पहला तर्क। दूसरा है कि बचपन में भी उन लोगों ने, मतलब राम और लक्ष्मण ने, कई धनुहियाँ तोड़ी है, छोटे छोटे धनुष तोड़े थे, तब परशुराम क्रोधित नहीं हुए। तीसरा तर्क है कि हमें ये धनुष साधारण धनुष लगा। हमें में मतलब कौन? राम और लक्ष्मण को। इस धनुष के टूटने पर उन्हें कोई लाभ हानि नहीं दिखती। ठीक है, लक्ष्मण ने यही तर्क दिया था। कब? जब परशुराम क्रोधित हो गए थे। और परशुराम क्रोधित कब हुए थे? जब शिव धनुष टूट गया था। किस समय में? सीता स्वयंवर के समय में। दूसरा देखिए, परशुराम के क्रोध करने पर राम और लक्ष्मण की जो प्रतिक्रियाएं हुई, उनके आधार पर दोनों के स्वभाव की विशेषताएं अपने शब्दों में लिखिए। प्रश्न एक बार फिर सुन लीजिए। परशुराम के क्रोध करने पर राम और लक्ष्मण की जो प्रतिक्रियाएं हुई, उनके आधार पर दोनों के स्वभाव की विशेषताएं अपने शब्दों में लिखिए। तो देखिए, राम बहुत शांत और धैर्यवान हैं। परशुराम के क्रोध करने पर राम विनम्रता के साथ कहते हैं कि धनुष तोड़ने वाला कोई उनका दास ही होगा। इसको बोले परशुराम को। वे मृदुभाषी होने का परिचय देते हुए भी, मतलब मीठा वचन बोलने बोलने वाले थे राम, उनके लिए शब्द आया मृदुभाषी। मृदुभाषी होने का परिचय देते हुए अपनी मधुर वाणी से परशुराम के क्रोध को शांत करने का प्रयास करते हैं। अंत में आंखों से संकेत कर लक्ष्मण को शांत रहने को कहते हैं। कौन? श्री राम।
दूसरा है, अब लक्ष्मण का देखिए। दूसरी ओर लक्ष्मण का स्वभाव उग्र है। वह व्यंग करते हुए परशुराम को इतनी छोटी सी बात पर हंगामा नहीं करने के लिए कहते हैं। कौन? लक्ष्मण। वे परशुराम के क्रोध की चिंता किए बिना अपशब्दों को प्रयोग न करने को कहते हैं। वह उनके क्रोध को अन्याय समझते हैं, इसलिए पुरजोर विरोध करते हैं। तो राम और लक्ष्मण का स्वभाव हम लोगों ने देखा। अब आइए तीसरा प्रश्न देखिए। तीसरा प्रश्न है कि लक्ष्मण और परशुराम के संवाद का जो अंश आपको सबसे अच्छा लगा उसे अपने शब्दों में संवाद शैली में लिखिए, नाटक के जैसा। पहले एक पात्र बोलेगा, फिर दूसरा पात्र बोलेगा। तो देखिए, परशुराम, शिव जी का धनुष तोड़ने का दुस्साहस किसने किया है? परशुराम क्रोधित होकर बोले। तो राम बोले, हे नाथ, इस शिव जी के धनुष को तोड़ने वाला अवश्य ही आपका कोई दास ही होगा। फिर परशुराम बोले, सेवक वह होता है जो सेवा का कार्य करे, किंतु जो सेवक शत्रु के समान शत्रु के समान व्यवहार करे उससे तो लड़ना पड़ेगा। जिसने भी धनुष तोड़ा है वह मेरे लिए दुश्मन है और तुरंत सभा से बाहर चला जाए, अन्यथा यहाँ उपस्थित सभी राजा मारे जाएँगे। यह था संवाद शैली। ठीक है, चौथा प्रश्न देखते हैं। परशुराम ने अपने विषय में सभा में क्या-क्या कहा, निम्न पद्यांश के आधार पर लिखिए। अब मैं पद्यांश पहले आप लोगों को पाठ्यपुस्तक में दिखा देता हूँ। देखिए, परशुराम ने अपने विषय में सभा में क्या-क्या कहा, निम्न पद्यांश मतलब पद अंश के आधार पर लिखिए। पद्यांश है कि बाल ब्रह्मचारी अति कोही, विश्व विदित क्षत्रिय कुल द्रोही, भुजबल भूमि भूप बिनु किन्ही, विपुल बार महिदेव दिन्ही, सहस्त्र बाहु भुज छेदनिहारा, परशु बिलोकु महिप कुमारा, मातु पित ही जनी सोच बस करसी मही किशोर, गर्भन के अर्भक दलन परशु मोर अति घोर। ये पद का अंश है। अब इसके आधार पर आपको क्या लिखना है, परशुराम ने अपने विषय में सभा में क्या कहा। तो देखिए, परशुराम ने अपने विषय में ये कहा कि वे बाल ब्रह्मचारी हैं और वे अति क्रोधी स्वभाव के हैं। सारा संसार उन्हें क्षत्रिय कुल के नाशक के रूप में जानता है। उन्होंने कई बार भुजाओं की ताकत से इस धरती को क्षत्रिय राजाओं से मुक्त किया है। किसने? परशुराम ने। और ब्राह्मणों को दान में दिया है। लक्ष्मण को अपना फरसा दिखाकर कहते हैं कि इस फरसे से उन्होंने सहस्त्र बाहु, मैंने पढ़ाने के क्रम में इसका बताया था कि सहस्त्र बाहु कौन था, जिसकी हजार भुजाएँ थी। उन्होंने सहस्त्र बाहु के बाहों को काट डाला था। उनका फरसा गर्भ में पल रहे शिशुओं को नाश करने में भी सक्षम है। किसने अपने विषय में कहा? परशुराम ने।
यह था चौथा प्रश्न। अब हम लोग देखते हैं पांचवा प्रश्न। देखिए, लक्ष्मण ने वीर योद्धा की क्या क्या विशेषताएं बताई? ठीक है, तो उत्तर देखिए क्या है कि लक्ष्मण ने वीर योद्धा की निम्नलिखित विशेषताएं बताई है। वीर योद्धा स्वयं अपनी वीरता का बखान नहीं करते, अपितु मतलब बल्कि दूसरे लोग उसकी वीरता का बखान करते हैं। दूसरा है कि वे युद्ध भूमि में अपनी वीरता का परिचय साहसपूर्वक देते हैं। तीसरा है कि वीर योद्धा शांत, विनम्र, क्षमाशील, धैर्यवान और बुद्धिमान होते हैं। और चौथा है वह दूसरों का आदर करते हैं। हम लोग इसके नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे का प्रश्न और देखेंगे। उसके बाद हम लोग का अध्याय दो यह समाप्त होगा। धन्यवाद।